कांग्रेस सेंट्रल इलेक्शन कमेटी ने कांग्रेस अध्यक्ष जी को पूरा अधिकार सौंपा है कि वो जल्द से जल्द अमेठी और रायबरेली के जो कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार हैं उसकी घोषणा करें कि अगले 24 घंटे के अंदर कांग्रेस अध्यक्ष इसकी घोषणा करेंगे। और को, अगला सवाल, क्या अमेठी और रायबरेली?
सर, उससे पहले
अमेठी और रायबरेली पर मैं कुछ कहूंगा ताकि आपके कुछ सवाल बाकी नहीं रह जाए। कांग्रेस सेंट्रल इलेक्शन कमेटी ने कांग्रेस अध्यक्ष जी को पूरा अधिकार सौंपा है कि वो जल्द से जल्द अमेठी और रायबरेली के जो कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार हैं उसकी घोषणा करें। मेरा ये मानना है कि अगले 24 घंटे के अंदर कांग्रेस अध्यक्ष इसकी घोषणा करेंगे। कांग्रेस कभी अफवाह नहीं फैलाती है। मैं आपको सबूत दिया हूं कि उन्नीस सौ उनचास से आरएसएस के नेता, आरएसएस के बुद्धिजीवी इस संविधान के खिलाफ रहे हैं और एक ही कारण कि यह संविधान मनुस्मृति के खिलाफ जाता है। उन्होंने साफ कहा है 30 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को कि प्रेरणा मनुस्मृति नहीं है, प्रेरणा और कहीं से आई है। तो ये बात सही है कि प्रधानमंत्री ने कहीं नहीं कहा है कि मैं संविधान बदलूंगा, पर उन्होंने कहलवाया है कई लोगों से। उनका काम करने का तरीका तो यही है, कठपुतलियों की कमी नहीं है। कठपुतलियों से कहलवाते हैं, पहले आर्थिक सलाहकार से कहलवाया, बाद में कोई सांसद से कहलवाया, तीसरी आवाज आई को उम्मीदवार राजस्थान में, उत्तर प्रदेश में कोई उम्मीदवार हैं। कई बुद्धिजीवी लोग लिखते रहते हैं, लेख लिखते रहते हैं कि इस संविधान का समय हो चुका है, नए नए भारत के लिए नए संविधान की जरूरत है। तो ये बार-बार ये बात उठती है, बिल्कुल साफ दर्शाता है कि ये रणनीति है। मैं नहीं बोलूंगा पर आप बोलते जाओ, एक माहौल बनाते जाओ कि लोग समझेंगे अच्छा ये संविधान में कुछ कमियां हैं, इस संविधान को बदलने की जरूरत है। इसीलिए बार-बार राहुल जी कह रहे हैं कि इस संविधान को अगर आप बदलेंगे तो आप सामाजिक न्याय के खिलाफ होंगे, पंथ निरपेक्षता के खिलाफ होंगे, लोकतंत्र के खिलाफ होंगे, समता के खिलाफ होंगे।
जो मसला है वो आरएसएस आरएसएस के खिलाफ नहीं है,
2017 में उन्हीं का बयान था, 2017 में उन्हीं का बयान था।
लेकिन लेटेस्ट अभी का है ना।
नहीं, नहीं, बयान बदलते रहते हैं ना, अवसरवादी बयान होते हैं ये भी, क्योंकि अभी चुनाव का वक्त है, अभी चुनाव का वक्त है, उनको बोलना पड़ता है। प्रधानमंत्री ने बोल दिया होगा, भागवत बाबू क्या बोल रहे हैं आप, तो ये अवसरवादी 2017 में उन्होंने क्या कहा, तो ये, ये, ये एक जानबूझकर रणनीति अपनाते हैं कि मैं नहीं बोलूंगा पर आप बोलते जाओ, इस संविधान की आलोचना करते जाओ। तो हमने जो कहा है न्याय पत्र में, ये संविधान के जो सिद्धांत हैं सामाजिक न्याय को लेकर, बार-बार प्रधानमंत्री आरक्षण की जब बात करते हैं, ये गलत प्रचार करते हैं कि कांग्रेस पार्टी धर्म के आधार पर आरक्षण के पक्षधार है। हमने कहाँ कहा है? यहाँ कहीं न्याय पत्र में इसका जिक्र ही नहीं है, इसका तो जिक्र ही नहीं है। हालांकि मैं आपको बता दूं, प्रधानमंत्री को जानकारी है कि नहीं मुझे पता नहीं, पर मैं उनको जानकारी दे सकता हूं कि जो 1999 में और 2000 में ओबीसी की, सेंट्रल ओबीसी की लिस्ट है, उसमें कुछ ऐसी जातियां हैं जो अलग धर्म की जातियां हैं, पर उनको आरक्षण दिया गया है। प्रधानमंत्री कौन थे तब? नरसिम्हा राव नहीं थे, मनमोहन सिंह जी नहीं थे, अटल बिहारी वाजपेयी थे। हमारा ये हमेशा ये मानना है कि सामाजिक और आर्थिक पिछड़ेपन के आधार पर ही आरक्षण दिया जाएगा।